हेलो एवरीबड़ी वेलकम टू एनदा ब्लॉग और आज डे 95 है और दिखते है कि क्या प्रोग्रेस वाई रवी भाई से आज अपडेट लेते हैं तो रवी भाई क्या हाल चल बढ़ी है शूटिंग करने का अचकल टाइम नहीं मिल रहा है क्योंकि मैं खुद ही बहुत गथे में और पाइड ऊछोगते हाचा पिसमें पर फाइल भी लग चुकी है भीस्मी ठेस कैसे हले को ढाई क्वेरज्ट जिमें को ब्लॉए हाँ पर जल कि causing तंटिंग्व यह पॉल सिलिंग में लाइट का यह करिंग हो चुका है और यह तो यह तो यह ताइल भी आप देख सकते हैं रही लग चुका है यह कैसा लग रहा यह कामेंट करके जरूरा बताना लगत्छुक्ष्थ पर पथर लगना है वर्स बहुँद गए हैं दियार हो चुका है हमारा हा ठीक है बहुत बढ़िए और हमारा फॉयर अरिये में माईग लग चुकी है वेर एरियो में भी हाँ यह तो काफी पहले ही लगजी है ता इस धी लाइट कटिंग हो गई है यह भी तेक्ट हो चुका है अब देखते आहे और यह ज़र भी सारएट के जो है कटिंग को गया है अभी और फिनिशंग स्टेज पैज साहर्व में हुआ इसका मैट्रैस सा अच सब्सक्राइब और यहां पर दिखिए यह मौसम बहुत अच्छा है संसेट हो रहा है यहां से और यह कितना खुबसूरत दियू है यह और यह भी अभी यह सब्सक्राइब और यहां पर थोड़ा सा अपडेट है यह पता देना है यह पहले हमारा फुल जितना नीचे स्टेड़ी टेबल सब्सक्राइब कर दिखाने के लिए सब बना दिया था यह हम चेंज कर रहे हैं कि जो स्टेंडर्ड रहता है एक पिंट रखेंगे करें इसको दुबारा फिक्स करा जाएगा यह रहेगी बस ही थोड़ा इसकी डेप्ट हम हो जाएगी वह ड्रेसर के वाट हो कंप्लीट हो चुके हैं हमारे यह भी आपने साइद नहीं देखा यह जब कंप्लीट हो जाएगा तब आपको बहतर समझ में आएगा हाँ यहां पर कुछ खास नहीं है तो पैनलिंग पहले भी था वैसे ही है माइका काम शुरू हो गया है अच्छा माइका लगना शुरू हो गई है कौन सा माइका है कैसा है कौन सा कलर है यह वाला कलर है यहां यहां पर यहां पर यहां पर कुछ चेंज हुआ है हाँ यहां पर पीच में वाला है तो वह हमने चेंज कर दिया है ताकि यह दोनों सेम हो जाएगे और यह हमारी हाइलाइट हो यह कोई खास वज़ा था यहां चेंज करने का वज़ा तो यह थी कि फिर एसी का सेंटर से थोड़ा आदा उदर जा था तो इसलिए हमने चेंज भी गर लिया इसको तो दो दो नो गॉल सेम हो जाए और इसमें गुरूविंग चलेगी नीचे स्टार्टिंग की अलग और ऊपर फेब जो बॉर्डरोफ गुरूवाएंगी वो अलग चलेंगी इसमें यह है और दोर अल्मोस्ट डोल बस लगाना बाकिए जी लाट लाट तर इसकी लाइट इसके भी हमारे कट प्रके हैं अपडेट सेथे तो इसकी सारी बाल्कनी की टाइम लग चुकी है इधर बाल्कनी का हमने यह चेंज करा दिया है यह दिखिए हमने जो जैसे था वैसे रखा है आप और यह पूरा कम्प्लिट हो चुका है और यहां पर हमने एक निश क्रियेट कर दिया है और आप देख सकते हैं यहां पर भी कुछ स्टोरेज टैप हम यहां पर बना देंगे कि यह जगह वैसे वेस्टेश वजा था तो हमने सोचा कि यहां पर भी उस कर ले और यहां पर आप कि सो दिन में पॉसिबल नहीं है और अब यह तो बिल्कुल नहीं है क्योंकि थोड़ा बहुत काम भी एक्स्टेंड हुआ है थोड़ा बहुत सारा चीज होते हैं तो मैं आप लोग को बस यही कहूंगा कि अगर सो दिन का टाइम है तो आप 20 दिन 25 दिन एक्स्टा लेके चल चीज तो है कि जो आप यह मत सोचके चलिए कि जो डिजाइन आपके बन गया एक्जेक्ली वैसे ही बनेगा यह नहीं होने जा रहा है 60% के आसपास आप मान के चलिए कि एस पार डिजाइन हो जाएगा लेकिन 40% के आसपास मुश्किल है क्योंकि बहुत सारे टेक्निकल है एक green color में concept पुरा बना दिया और जब green बन के तयार हो गया उनको पसंद नहीं आए और जबकि color उन्होंने चूज किया प्रॉब्लम क्या होता है ना कि आपको एक छोटा सा यह दो वाई-दो या चार वाई-चार इंच का ऐसे आपको एक sample लिखा दिया जाता है और उसमे कि मैं इस बार रिस्क नहीं लेना चाहरा था लेकिन वह डिजाइनिंग में ही पूरा चेंज हो गया आपको दिखाऊंगा last में जो कैसा design था और कैसे बना कुछ-कुछ चीज सेम है लेकिन बहुत सारे चीज़ चेंज हो गया color चेंज हो गया माइका चेंज हो गया बहुत सा प्रेक्टर है वो कहेगा आप ही ने चुछ किया है कि यह भी एक बड़ा परशानी है इसलिए में इस बना कुछ चूज करना ही नहीं चाहरा था मैं पूरा सारा चीज मेंने जो कि इनकी टीम करेंगे क्योंकि होता क्या है ना कि उनकी experience जादा होता है आप से जादा experience होता है उनको मालूम है कि यह color जैसे kitchen में मैंने designer को बोल दिया था कौन सा color आपको ठीक लागा क्योंकि हम देखते हैं हर चीज अच्छ लगए तो उन्होंने बोला cappuccino color अच्छ लगए मैंने का cappuccino पर चलते अभी पता नहीं होने के बाद पता चलेगा अभी तो कुछ दिख भी से माइंड क्लियर था कि इस्टूडियो हाउस बनाना है और वाइट थी में रखना तो वह बहुत ही आसान है वाइट इस एवर ग्रिन कलर कुछ भी कलर अगर आप लेते हो तो अगर ग्रीन येलो रेड ब्लू कुछ भी लेते हो शायद आपको ना अच्छा लगे बनने के बा आगे आप लोग को और टिप्स देता रहोंगा कि कैसे आप पैसे बचा सकते कैसे आपकी पैसे खर्चा भी होता है जो कि आपको पता भी नहीं चाहेगा सारा चीज़ बताऊंगा और फिलाल तो आप एक पूरा घर का गीव देखो और मज़े लोग फिर मिलते नए ब्लोग अबने तब तक के लिए बाबाई टे करें कर दो दो पर दो करें दो कर दो कर दो दो कि आया है झाल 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 कर दो